UPSC के नतीजे घोषित हो चुके हैं और Balrampur जिले की रहने वाली रश्मि पैंकरा, जो कि जशपुर जिले में महिला एवं बाल विकास अधिकारी के पद पर पदस्थ हैं, उन्होंने यूपीएससी UPSC में सफलता हासिल की है और 881 रैंक उनको मिला है। हमारे साथ मौजूद हैं रश्मि पैंकरा। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई।
जी, थोड़ा-सा मैं करेक्ट करना चाहूँगी। मैं महिला एवं बाल विकास विभाग में परियोजना अधिकारी के रूप में पदस्थ हूँ बगीचा परियोजना में और आपने बधाई दी उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।
जी।
और जी।
तो ये बताइए, कैसे आपने तैयारी की, इसकी सफलता का श्रेय आप किसको देंगी?
अ, सफलता का जो श्रेय है, मैं अपने परिवार, मेरे माता-पिता, भाई-बहन एवं सभी गुरुजन और जो मेरे फ्रेंड्स हैं और करीबी वो सभी लोग हैं जिन्होंने अलग-अलग स्टेजेस पर मेरी सहायता की, किसी न किसी रूप में योगदान दिया और आज इस सक्सेस में एक बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले किया। सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।
तो ये कौन सा अटेम्प्ट था आपका?
जी, ये मेरा 4th attempt था और पहला ऐसा अटेम्प्ट था जिसमें मैंने प्री क्लियर किया पहली बार। जी।
और इसके अलावा आपके घर परिवार की पृष्ठभूमि क्या है?
जी। अ, मैं मुख्यतः एक कृषि फैमिली से बिलॉन्ग करती हूँ। मेरी माता गृहिणी हैं, पिताजी कृषि विभाग में पदस्थ हैं, घर में खेती का काम-काज होता रहता है। जी।
और इसकी आपके पीछे जो सफलता का मुख्य जो श्रेय है, किसको देना चाहेंगे आप?
मेरे पिताजी, जिन्होंने हमेशा से ही कभी हार न मानने के लिए मुझे प्रेरित किया। बार-बार फेलियर्स मिलते थे, फिर भी उन्होंने हर बार ही मजबूत किया, कभी भी कोई कमी नहीं छोड़ी और सपोर्ट किया हमेशा।
कई बार ऐसा होता है कि जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं बच्चे, वो कई बार असफल होने के बाद जो है वो तैयारी करना बंद कर देते हैं, तो ऐसे लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
अ, संदेश के रूप में मैं एक ही बात ही बोलना चाहूँगी कि आपने जो सपने देखे हैं, उस सपने को पूरा करने के लिए आपको लगना पड़ेगा। आप ही मेहनत करेंगे और लगातार कोशिश करते रहना ही सबसे बड़ी बात होती है, क्योंकि अगर कोशिश करना ही छोड़ देंगे तो वो चीज़ आपको कभी नहीं मिलेगी जिसके लिए आपने सोचा है, जिसके लिए जिया है और मेहनत किया है। तो लगे रहिए हमेशा।
तो ये थी रश्मि पैंकरा, जिन्होंने यूपीएससी में आठ सौ इक्यासीवां रैंक हासिल किया है और इनका कहना है कि जो भी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं उनको अपनी मेहनत नहीं छोड़नी चाहिए और लगातार परिश्रम करना चाहिए और इसी परिश्रम की बदौलत आज इन्होंने यूपीएससी का एग्ज़ाम क्रैक किया है। दीपक सिंह, News18, Chhattisgarh, जशपुर।